इसा क्यों किया जा रहा है ऐसा कहा जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलायंस बनाए जिसका नाम इंडिया है तो अगर किसी पार्टियों का एलायंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 करोड लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मान ल है भई देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है इतनी पुरानी संस्कृती है इतना पुराना हमारा देश है उसका नाम इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया एलाइंस बन गया और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनक इसा लगता है कि देखें इंडिया एलाइंस के लिए जो इनका रिस्पॉंस है उससे लगता है कि बहुत जादा बॉखलायों है बहुत जादा बॉखलायों है जिस दिन इंडिया एलाइंस जादा उस दिन उन्होंने एक शगूफा छोड़ दिया वन नेशन वन इलेक्शन करेंगे divert करने के लिए attention one nation one election कैसे कर सकते है one nation one election से जनता को क्या फायदा है कि मतलब मैं अगर आपको one nation one election करेंगे कोई फायदा होगा आपके परिवार को कोई फायदा होगा बच्चों को कोई फायदा होगा कोई महंगाई कम हो जाएगी बेरोजगारी कम हो जाएगी वन नेशन वन इलेक्शन का बसे एक ही फायदा है अभी ये इन कुछ हर छे-छे महीने में जनता के बीच में जाके जनता के कुछ काम करने पड़ते हैं फिर ये पांच साल में एक बार शकल दिखाएंगे पांच साल पूरी दुनिया घुमेंगे फिर पांच सा लिए काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल मत्रगश्टी करेंगे और फिर पांच साल में एक बार आके और फिर कहेंगे कि अब